आप लोगों ने कच्चाथीवू या कच्चातिवु_द्वीप के बारे में सुना होगा। ये भारत और श्रीलंका के बीच विवाद का कारण भी है और समय-समय पर आप लोग इसे चर्चा में भी सुनते रहते हैं। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग भारत और श्रीलंका के बारे में जान लेते हैं। और इस तरह के टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो या फिर आपके वनडे एग्जाम हो। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा एशिया है। एशिया में आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत आप लोगों को देखने को मिलेगा। और भारत की बात करें तो आप देखेंगे नई दिल्ली इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगी। 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी। और अगर आप लोग देखें तो कितना क्षेत्रफल है भारत का, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी सीमा आप देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चाइना, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार से लगती है। जलीय सीमा हमारी श्रीलंका से लगती है। पाक जलडमरू हो गई, मन्नार की खाड़ी हो गई, ये भारत और श्रीलंका के बीच आपको देखने को मिलती है। वहीं अगर हम लोग श्रीलंका की राजधानी की बात करें तो विधायी राजधानी इसकी जयवर्धनेपुरा कोट्टे है और कार्यकारी और न्यायिक राजधानी कोलंबो है। इसे आज़ादी कब मिली थी? तो 4 फरवरी 1948 में इसे आज़ादी मिली थी। और आप देखें गणतंत्र के रूप में इसकी स्थापना 22 मई 1972 में हुई थी। और इसका क्षेत्रफल है पैंसठ हजार छह सौ दस दशमलव दो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका श्रीलंका। और आप लोग जो katchatheevu द्वीप देख रहे हैं ना, वो यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए ये रामेश्वरम आपको शहर देखने को मिलेगी और यहाँ आप लोगों को katchatheevu द्वीप देखने को मिल जाएगा। यहीं आप देखिए कैथोलिक चर्च भी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो अभी चर्चा में इसलिए बना हुआ है कि हाल ही में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने कच्चाथीवू या तीवू द्वीप को लेकर फिर से बहस शुरू कर दी है। और इस निर्जन द्वीप पर मत्स्य पालन का अधिकार और संप्रभुता को लेकर यह भारत और श्रीलंका के बीच लंबे समय से विवाद का मुद्दा भी रहा है। सबसे पहले तो यही क्वेश्चन पूछ लेगा आप लोगों से कि katchatheevu द्वीप किन दो देशों के बीच विवाद का कारण है, तो भारत और श्रीलंका के बीच। इसके अगर हम लोग संबंधित प्रमुख बिंदु देखें तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, तो कच्चातीवू भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल संधि में 285 एकड़ में विस्तृत एक निर्जन स्थान है, जो भारत के रामेश्वरम से लगभग आप देखेंगे 14 समुद्री मील की दूरी पर आपको देखने को मिलेगा। वर्ष 1974 में भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, जो हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री भी हैं, और श्रीलंका की श्रीमा आर डी भंडारनायके ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिससे कच्चातीवू को श्रीलंका क्षेत्र के हिस्से के रूप में मान्यता दी गई थी। और इस समझौते के पर इस समझौते के परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र में स्वामित्व में परिवर्तन हुआ था। और आप देखिए समझौते ने भारतीय मछुआरों को द्वीप के आसपास मछली पकड़ने, वहां अपने जाल सुखाने की अनुमति के साथ भारतीय तीर्थयात्रियों को द्वीप पर स्थित कैथोलिक तीर्थ की यात्रा करने की अनुमति भी दी थी इस समझौते ने। और मछली पकड़ने के अधिकार और आजीविका की अगर हम लोग बात करें तो आप देखिए भारत और श्रीलंका दोनों देशों के मछुआरों ने ऐतिहासिक रूप से मछली पकड़ने के लिए कच्चातीवु का उपयोग किया। हालांकि इस सुविधा को वर्ष 1974 के समझौते में स्वीकार किया गया था और पूरक समझौते पर वर्ष 1976 में हस्ताक्षर किए गए थे। और 1976 के समझौते का उद्देश्य दोनों देशों के लिए समुद्री सीमाओं और विशेष आर्थिक क्षेत्रों को परिभाषित करना था। साथ ही दोनों दोनों देशों की मछली पकड़ने वाले जहाजों तथा मछुआरों पर प्रतिबंध लगाना, दोनों देशों में से किसी की भी स्पष्ट अनुमति के बिना एक दूसरे के जल क्षेत्र में मछली पकड़ने पर प्रतिबंध लगाना था। और भारत सरकार का रुख और कानूनी पहलू की अगर हम लोग इस पर बात करें तो भारत सरकार ने 2013 में स्पष्ट किया कि पुनः प्राप्ति का सवाल ही नहीं उठता है, क्योंकि कोई भी भारतीय क्षेत्र हस्तांतरित नहीं किया गया था। और आप देखिए इस मुद्दे को ब्रिटिश भारत और सीलोन, जिसे अब आप लोग श्रीलंका के नाम से जानते हैं, के मध्य विवाद के रूप में उठाया गया था, जिसे 1974 और 1976 के में समझौते के माध्यम से हल किया गया था। और केंद्र सरकार ने दावा किया था कि कच्चातीवु भारत श्रीलंका की अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा की के श्रीलंकाई हिस्से पर आप लोगों को स्थित देखने को मिलेगा। ये राजनीतिक और जनभावना की बात करें तो कच्चातीवु का स्थानांतरण भारत की संसद के दोनों सदनों में विरोध और बहस शुरू होने का कारण बना और तमिलनाडु के नेताओं ने समय समय पर द्वीप की पुनः प्राप्ति की मांग भी उठाई है, क्योंकि तमिलनाडु के नजदीक ये देखने को मिलेगा। इस द्वीप के स्थायी पट्टे स्थायी पट्टे एक पट्टा विलेख जिसमें कोई निर्दिष्ट समय अवधि नहीं होती है की मांग बरसों से की जा रही है इस द्वीप को लेकर। तो इतनी जानकारी इसके बारे में याद रखिएगा, अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो उसका जवाब आप लोग आसानी से दे पाएंगे।